जिलाकुलो की धार्मिक नगरी मनिकंड में HRTC ने बस अड़े पर अपनी रसी लगागर विवात खड़ा कर दिया है बस अड़े में नाकर लगाने से ग्रामिनों का प्रवेश भी प्रति बंधित कर दिया गया है जिस कारण ग्रामिनों में भारी आक्रोश है और बड़े आंदोलन की तैयारी हो रही है यही नहीं हर दिन मनिकर्ण बस अड़े पर ग्रामिनों वो HRTC कर्मियों में बहस भी हो रही है दरसल मनिकर्ण बस अड़े RM के फर्मान के बाद यहां पर बस अड़े में प्रवेश करने वहानों के लिए 40 रुपए फीस वसूली जा रही है जो भी वहान बस अड़े में प्रवेश करेगा उसे 40 रुपए एंट्री फीस देनी होगी लेकिन HRTC प्रबंधन ये भूल गया है कि मनिकन गाउं को जाने का रास्ता ही बस अड़े से है जिस कारण विवात खड़ा हो गया और इस समस्या के समधान की भी मांग रखी इस दोरान भाजपा के पुरप्रत्या शी नरोतम ठाकुर वो टैक्सी यूनियन मनिकन के प्रधान चंदरपाल भी उपस्तित रहे उन्होंने बताय कि मनिकन पारवती नदी के दोनों छोर पर बसा है एक छोर में स्थानिय लोगो के होटेल बस अड़ा वो कुछ थानिय लोगों के मकान है जबकि बस अड़े की दूसी तरफ मनिकन बाजार मनिकन गाउं राम मंदिर शिव मंदिर गुरुद्वारा रगुनात मंदिर नैना माता मंदिर शिव दवाला सहित गरम पानी के चश्मे है नरोतम ठाकुर और क्या करना पर चूंगी लगी तो हमने का उनसे कि देखो हम 30 साल से यहां पर ऑफिस को चला रहे हैं आप हमें नहीं कोल सकते हैं तो उन्होंने का यह जमीन अवार को एचाटी से की विवाग को लॉट हो चुकी है आपको बाहर निकलना पड़ेगा तो उसके कारण उन्हों का कि अगर आपको गाड़ी अंदर लगानी है तो आपको 47 रुपए शुलक बरना पड़ेगा एक परड़े का तो टेक्सी वाले रोज रोज 47 रुपए बरने सकते हैं तो उन्होंने हमने बाहर गाड़ी लगानी शुरू कर दी तो बहुत बड़ी जाम की समस्य आ रही है इस कार चाहता हूं कि हमारी जो पार्वती वैली की जो ब्रांश आपिसमनी करने कि जल्द से जल्द हमारे को पार्वती जो पार्किंग का प्राफदान किया जाए धनिवाज टेक्सी ओपरेटर्स का डेपुटेशन आया था तो मैं भी इनके साथ गया इन्होंने अगरे भी किया तो डीजी साब हमने बात की कि इनको जो यह तो जो पहले से जहां लगा रहे हैं टेक्सी 30 सालों से जो अभी बस्टेंड बढ़ा हुआ है तो यह तो बहीं लगाने दिया जाए या तो इनके लिए कोई आसा और जगा अरेंजमेंट किया जाए जहां जो ऐसे सो दो सो टेक् जो नो हम रहती वैसे बूंतर से मनिकन जो जाम लगता है पैंती किलोमेट्र को हमारे 3-4 गंटे लगते पांच पांच गंटे लगते कभी कभी पूरा दिन भी लगता है तो पहले से जाम किसमस्य है और जब से HRT से वहां चूंगी लगा दिये इन से डेली संतारि रूपे लेना शुरू कर दिया है एक अभी काम भी नहीं होता तो इतना देने में सक्षम भी नहीं है इनकी मांग जो जन्यू ने हमने डी सी साब से बात की है तो डी साब ने कहा है कि कोई मुझे अल्टमिनेट जमीन बता दो चाप फोरेश्ट लेंड हो बहां पर जो टेक्सी स्टेंड बनाएंगे हैं तो हमने आगरे किया कि तब तक जो इन से चुंगी वगहरा नहीं लिए जाए जब तक वो दूसरा अरेजमेंट नहीं होता है तो अभी देखते हैं क्या होता है अगर अगर नहीं हो तो फिर हमारे जो और कड़े कदम भी उठाने पड़ सकते हैं